Hello my dear friends, welcome to E and that student. आज हम देखने वाले हैं कि साड़ी के बेसिक fundamentals क्या होते हैं। अभी तक हमने देखा है कि ड्रेस डिज़ाइन क्या होता है, ऑल ओवर डिज़ाइन क्या होता है, उसको सेट कैसे किया जाता है। लेकिन आज हम देखने वाले हैं कि saree design के बेसिक फंडामेंटल, उसकी साइजिंग क्या होती है और उसके अंदर कौन से कौन से पार्ट आते हैं और इम्पोर्टेंट चीज़ की वहाँ पर हम अगर कॉपी डिज़ाइन अगर बना रहे हैं तो उसके अंदर कैसे साइजिंग सेट किया जाता है। तो चलिए बिना वक्त जाए के वीडियो पूरा देखेंगे, स्टार्ट करते हैं। तो मेरे पास यहाँ पर एक साड़ी का एक फ़ोटो यहाँ पर ओपन किया गया है, इसी सेम मॉडल का उसका एक दूसरा पोज हमारे पास है फ्रंट एंड साइड का, ठीक है। आ, सबसे पहले तो हम देखेंगे कि साड़ी पहनने की शुरुआत कहाँ से होती है और saree design जो बनाते हैं उसकी साइजिंग क्या होती है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले लिखूँगा कि साइजिंग, ठीक है। साइजिंग हर एक पार्टी की डिमांड के हिसाब से अलग अलग रखनी रहती है, लेकिन यहाँ पर आपके पास एक बेसिक है कि आपको सिक्स मीटर, ठीक है, मिनिमम आपको रखना है सिक्स मीटर, ठीक है। उससे भी कम की साड़ी होती है, फाइव पॉइंट फाइव मीटर की भी साड़ी होती है, फाइव पॉइंट फाइव मतलब साढ़े पाँच मीटर की साड़ी रहती है और ज़्यादा से ज़्यादा आप समझ लीजिए कि सेवन पॉइंट ज़ीरो मीटर की साड़ी रहती है। इसके अंदर कौन से कौन से पार्ट आएंगे, ठीक है। यहाँ पर अगर साड़ी के पहनने की शुरुआत होगी तो समझ लीजिए कि सबसे पहले हाँ यहाँ पर एक बेसिक पार्ट आएगा जो राउंड यहाँ पर लगेगा, उसको हम बोलेंगे बॉडी पार्ट, ठीक है। बॉडी पार्ट क्या होगा कि पहला राउंड लगेगा एंड दूसरा राउंड लगेगा। बाद में ये जो पार्ट है जो यहाँ पर आप ये आ, कली जैसा कुछ पार्ट देख रहे हैं, इसको हम बोलेंगे पार्टली, ठीक है। तो ये है हमारा पार्टली पार्ट और पार्टली के बाद यहाँ से पीछे से साड़ी जाएगी और यहाँ से लेके आगे तक, मतलब ये जो हमारा पार्ट है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, ये पार्ट हमारा बोला जाएगा फिगर। और उसके बाद जो हमारा ये पार्ट यहाँ से लेके यहाँ तक जो नीचे आता है उसको हम बोलेंगे पल्लू, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहला पार्ट आएगा हमारे पास साड़ी के अंदर। मैं यहाँ पर न्यू डॉक्यूमेंट ले लेता हूँ और हम रखेंगे विंडोज़ में, अरेंज में जाके यहाँ पर मैं टू वर्टिकल यहाँ पर रख के आपको बताऊंगा, ठीक है। तो आप इजीली इसको समझ पाओ। हाँ, यहाँ पर हमारे पास है साड़ी, कुछ ऐसी साड़ी हमारी रहेगी और यहाँ पर हम सबसे जो पहला पार्ट है वो यहाँ से हम लेफ्ट साइड से स्टार्ट करेंगे। हाँ, यहाँ पर आपका आएगा बॉडी, मतलब कि आपका जो पहला राउंड लग रहा है वो। उसके बाद जो आपका आएगा वो रहेगा पार्टली पोर्शन, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ पार्टली। इसके बाद ये जो हमारा पोर्शन है जो मैंने यहाँ पर स्क्वायर बनाया है वो आएगा, तो यहाँ पर आएगा फिगर, इसको फिगर बोला जाता है। एंड then जो लास्ट में जो हमारे पास है उसको हम बोलेंगे पल्लू, ठीक है। तो हमारी कुछ ऐसे साड़ी प्रिंट होगी, पल्लू यहाँ से लेके यहाँ तक कुछ ऐसे वर्कआउट होगा पूरा। एंड यहाँ पर मैं नया लेयर लेके आपको बता देता हूँ।
आपकी ज़्यादातर साड़ियाँ जो होती है, ठीक है, ज़्यादातर जो साड़ियाँ होती है वो आपकी यहाँ से पल्लू के साइड पूरा डिज़ाइन भरा हुआ रहेगा और यहाँ से आपका रहेगा हाफ एंड पोर्शन और यहाँ पर आपका डिज़ाइन ज़्यादा आएगा और यहाँ पर थोड़ा कम डिज़ाइन आएगा। या तो फिर आप समझ लीजिए ये आपका दो पार्ट में भी आप इसको डिवाइड कर सकते हैं। जो पहला है उसको हम स्कर्ट भी बोल सकते हैं और जो पीछे वाला जो पार्ट है उसको हम बोलेंगे पल्लू, ठीक है। तो ये हमारा स्कर्ट हो गया, ये हमारा पल्लू हो गया। सेम इसी डिज़ाइन में यहाँ तक जो आएगा ये दोनों पार्ट बॉडी एंड पार्ट लिए एंड फिगर में हाफ पोर्शन यहाँ से पीछे का, तो वो हमारा हो गया स्कर्ट का पार्ट और जो हमारा आगे का जो पार्ट है उसको हम बोलेंगे पल्लू का पार्ट, ठीक है। समझ लीजिए कि पार्टी ने आपको बताया कि सर ये डिज़ाइन मुझे छः मीटर के अंदर प्रिंट करके दीजिए। तो आपको क्या करना है, छः मीटर के अंदर प्रिंट करके देना है, छः मीटर के अंदर आपको डिज़ाइन सेट करना है, ठीक है। हाँ, हर एक पार्टी की डिमांड अलग अलग होती है। अगर आपके पास सैंपल है तो सैंपल को आप नाप के उसका यहाँ पर साइजिंग वगैरह सेट कर सकते हैं। सैंपल है तो कोई दिक्कत नहीं, आपको सेम ही बनाना रहेगा। लेकिन जैसे अगर समझ लीजिए पार्टी को सेम नहीं चाहिए, आपको उन्होंने फ़ोटो दिया है और साइजिंग रखने के लिए बोला है, ठीक है, तो साइजिंग आपको वैसे सेट करनी रहेगी। यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है कि ये जो मॉडल है, ठीक है, यहाँ पर आपको पन्ना सेट करना रहता है, मतलब यहाँ पर आप पन्ना कितने का रखेंगे, ठीक है। मतलब जो रोल की साइज़ होती है वो रोल के अंदर जो प्रिंट होगा तो पर्टिकुलर जो रोल होता है वो रोल की साइज़ के अंदर आपको डिज़ाइन सेट करनी है, ये मॉडल के साइज़ के ऊपर सेट करनी नहीं रहती है। अगर आपको फ़ोटो के ऊपर से बनाना है तो, तो समझ लीजिए कि आपके पास यहाँ पर जो फ़ोटो है उसको आपको क्या करना है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो नाप है उसको आपको पन्ने के अंदर सेट करना पड़ेगा। समझ लीजिए कि ये 38 का अगर पार्टी कुछ डिमांड करी है कि 38 के अंदर बनाना है या तो फिर 40 के अंदर बनाना है आ, या तो फिर 43 के अंदर बनाना है, 44 के अंदर बनाना है, तो ये पोर्शन आपको 43 इंचेस तक रखना है। बाकी का पोर्शन ऑटोमेटिकली आपको साइजिंग मिल जाएगा। जैसे समझ लीजिए पार्टी ने हमें बोला है कि सर ये मुझे 43 के अंदर सेट करना है, तो मर्की टूल से नापेंगे कि यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक कितना इंचेस हो रहा है। समझ लीजिए 11 इंचेस ही हो रहा है। तो ये जो पोर्शन है उसको मुझे फोर्टी थ्री तक बड़ा करना पड़ेगा। जैसे ये हमारा पोर्शन है 43 इंचेस का हो जाएगा तो हमें बाकी के सारे फिगर के साइज़ हमें पता चल जाएगी सर ये फिगर मुझे कितने इंच का रखना है, ये फिगर मुझे कितने इंच का रखना है वगैरह वगैरह, ठीक है। अभी मैं साइजिंग के अंदर डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, मैं आपको कॉपी वर्क यहाँ पर ट्रेसिंग का भी एक वीडियो डालने वाला हूँ, लेकिन ये वीडियो के अंदर मैं पूरा डिज़ाइन नहीं बना के दिखा सकता। तो ये जो फाइल का जो वीडियो है वो मैंने अलग से बना के रखा है, मैं आपको यहाँ पर नेक्स्ट डे आपको अपलोड कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास समझ लीजिए कि ये हमें 43 की आ, साड़ी का पन्ना रखना है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक आपका 43 हो गया। अगर आपके पास कुछ ऐसा फोटो है, समझ लीजिए तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि ये जो पोर्शन है ये थोड़ा हॉरिजॉन्टल मतलब थोड़ा क्रॉस में है, तो ये आपको यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो पोर्शन है उसको आपको 43 में रख के देखना पड़ेगा। जो आपको इजी लगे आप सेट कर सकते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप ऐसे ही सेट करें, ठीक है। मतलब मैं आपका जो पन्ना होता है, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक वो 43 का होना चाहिए, या तो फिर समझ लीजिए ये आपको नापना है तो ये हमारा हाफ पल्लू यहाँ पर दिख रहा है, तो 43 का आधा करके आप इसको उसकी साइजिंग में सेट कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल मैं यहाँ पर ये जो पार्ट है उसको मैं 43 कर रहा हूँ क्योंकि ये हमारा पन्ना है, या तो फिर आप इसको 43 का हाफ करके भी यहाँ पर सेट कर सकते हैं क्योंकि यह 43 का हाफ पोर्शन है, ठीक है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको control J and control T, बस इसको बड़ा करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। जैसे मैंने इसको बड़ा कर दिया है सर, ये कैनवास साइज़ भी मुझे बड़ी करनी पड़ेगी, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, कैनवास साइज़ बड़ी कर रहा हूँ और वापस से नाप रहा हूँ कि यहाँ पर मुझे चाहिए था वो पोर्शन मिल चुका है। यहाँ पर अभी 26 या तो फिर 24 तक ही रहा है, इसको मैं क्या कर रहा हूँ, बड़ा कर रहा हूँ, ठीक है। मर्की टूल से वापस इसको नाप रहा हूँ मैं फिर। तो हम ऐसे कुछ साइजिंग सेट करते हैं। समझ लीजिए आपको 43 का नहीं मिल रहा है, ज़्यादा हो रहा है, तो हम इसको कंट्रोल टी करके भी कम कर सकते हैं। ये हो गया मैन्युअली। अगर आपको कैनवास साइज़ को सीधा हाइट में 43 करके उसको एंटर करना है तो एंटर करके बाद में इसका जो साइज़ है यहाँ से लेके यहाँ तक आप सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया 43 का। एंड देन आप उसको क्रॉप टूल से इसका जो कैनवास साइज़ है वो बड़ा कर सकते हैं, या तो फिर मैन्युअली भी आप बड़ा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी आपके पास क्या हुआ कि यहाँ से लेके यहाँ तक का जो पार्ट है वो आपको 44 का या तो फिर 43 का मिल चुका है। तो जैसे वो पार्ट आपको मिल जाए तो आप इसको नाप सकते हैं कि भाई इसको जैसे हम कंट्रोल जे करके इसको हम हॉरिजॉन्टल से मतलब थोड़ा वर्टिकल करेंगे तो यहाँ से यहाँ तक का नाप हमारे पास 12 इंचेस का है। तो पल्लू में आपका जो डिज़ाइन है वो यहाँ से लेके यहाँ तक आपका 12 इंच रहेगा, ठीक है। आ, समझ लीजिए आपके पास ये डिज़ाइन है तो यहाँ पर आपका जो पल्लू का नाप है, ये जो आपका पोर्शन है वो यहाँ से यहाँ तक आप 12 इंच का रख सकते हैं। अब देख सकते हैं अभी यहाँ पर 13 इंच का रखा है, मतलब थोड़ा थोड़ा 19-20 होगा तो चलेगा, लेकिन यहाँ तक आप एग्जैक्ट साइज़ तक पहुँच सकते हैं। लेकिन अगर आप नापेंगे नहीं तो क्या होगा कि आपकी साइजिंग एकदम डिफरेंट आएगी और जो प्रिंट होने के बाद अगर मॉडल के ऊपर लगेगा जो कपड़ा, उसके बाद ये डिज़ाइन आपने बनाई है तो सेम, लेकिन साइजिंग के हिसाब से वो सेम दिखेगी नहीं। तो ये चीज़ आपको खास ध्यान रखना है, आ, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है साड़ी के अंदर। तो यहाँ पर हमने देखा कि आ, पल्लू स्कर्ट क्या होता है, बॉडी का पार्ट क्या होता है, पाटली का पार्ट क्या होता है और फिगर का पार्ट क्या होता है और पल्लू का पार्ट क्या होता है, ठीक है। आप अपने हिसाब से इसको चेंजेस करके आप डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये साड़ी हमने पूरी बना के रखी है कि ये साड़ी के अंदर हमने क्या किया है कि यहाँ से लेके यहाँ तक जो पार्ट है वो हमने पल्लू का पार्ट रखा है। पल्लू का पार्ट उसके बाद में जो सारी चीज़ें हैं वो सेम है, तो यहाँ पर आपको ज़रूरी नहीं है कि आपको यहाँ पर पल्लू का, पाटली का वगैरह पार्ट लगाना है। कब लगा सकते हैं? अगर कोई डिज़ाइन ऐसी है कि यहाँ पर कुछ आपका जो बॉडी का पोर्शन है, ठीक है, बॉडी के पोर्शन में आपकी डिज़ाइन अलग आ रही है, पाटली के डिज़ाइन में कोई अलग डिज़ाइन आ रही है और यहाँ पर फिगर में कोई अलग कलर आ रहा है और यहाँ पर पल्लू के अंदर कुछ अलग ही डिज़ाइन है, तो उस टाइम पे आपको पता होना चाहिए कि सर मुझे बॉडी का पार्ट कितना रखना है, पल्लू का पार्ट कितना रखना है। ऐसा फिक्स नहीं होता है, कोई पार्टी होती है, पार्टी को जो साइज़ में अपनी साड़ी की डिज़ाइन बनानी है वो साड़ी के अंदर जो उनको सेट करना है साइजिंग वगैरह वो उस तरीके से आपको सेट करवाएंगे, ठीक है। समझ लीजिए आपका जो पाटले का पार्ट है उसको वो रखेंगे 1.3 मीटर्स, या तो फिर आप समझ लीजिए बॉडी का पार्ट है उसको रखेंगे 1 मीटर्स। उसको जो राउंड लगाना है वो आपको कौन सी, उसके जो ऑडियंस टारगेट है वो कौन सी है, मतलब कि उनके जो कस्टमर है वो कौन से है, कहाँ पर जा रहे हैं, उनकी साइजिंग क्या रहेगी, उसके ऊपर ये सब वगैरह रखवाते हैं, ठीक है। बेसिक आपको डिज़ाइन बनानी आनी चाहिए और साइजिंग वगैरह पता होना चाहिए, ठीक है। तो आज हमने देखा है कि saree design क्या होती है, saree design कैसे बनाई जाती है। अगर इसके मैं कैनवास साइज़ करूंगा तो आप यहां पर देख सकते हैं कि 220 इंचेस में मेरी डिज़ाइन बनी हुई है विड्थ में, और 45 का मैंने पन्ना रखा है। तो 45 के हिसाब से ये जो हमारे पास फिगर आ रहा है, ये जो फिगर है वो हमारा कितना रहेगा, 13 इंच या तो फिर 14 इंच। अगर मैंने 43 इंच का रखा होता तो वहाँ पर मुझे 12 इंचेस का वो सेट करना रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास है 220, मतलब 220 इंचेस में मेरी डिज़ाइन बनी है। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि कैलकुलेटर ओपन करके इसको मैं मीटर में कन्वर्ट कर सकता हूँ, या तो फिर आप गूगल भी कर सकते हैं मीटर टू इंचेस या तो फिर इंचेस टू मीटर कन्वर्टर। जैसे यहाँ पर 220 डिवाइडेड बाई 39.37, एक मीटर के अंदर 39.37 इंचेस आते हैं। जैसे मैं इसको एंटर कर दूंगा तो ये क्या है कि हमारे पास, ये क्या है कि हमारे पास 5.5 मीटर की साड़ी मिल रही है, ठीक है, 5.58, ठीक है। यहाँ पर 6 मीटर भी रखवाते हैं। 6 मीटर के अंदर अगर कोई बोलेंगे कि सर मुझे ब्लाउज़ का भी डिज़ाइन चाहिए, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, कैनवास साइज़ आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं कोई एक साइड पे, जैसे 220 इंचेस है और मुझे 32 इंचेस का ब्लाउज चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, कैलकुलेटर ओपन करके 220 प्लस 39 या तो फिर 32 इंचेस करके जितना आपको ब्लाउज चाहिए उतना प्लस कर दीजिए, 252, ठीक है। ब्लाउज आप यहाँ पर भी सेट कर सकते हैं और ये साइड पे भी, लेफ्ट साइड या तो फिर राइट साइड कहीं पे भी, क्योंकि वो कटिंग होके अलग से स्टिच के लिए जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। जैसे मैं कैलकुलेटर ओपन करके यहाँ पर 220 प्लस समझ लीजिए 38 का मुझे ब्लाउज चाहिए, 38 इंचेस प्लस करके 258 कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर आपको लेफ्ट साइड पे पोर्शन बढ़ाना है तो लेफ्ट साइड, या तो फिर राइट साइड पे पोर्शन बढ़ाना है तो राइट साइड। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, 252 इतना रख के मैं एंटर कर देता हूँ। तो एक साइड पे हमारा क्या हो गया, पल्लू का डिज़ाइन ऐड हो जाएगा। पल्लू के नीचे यहाँ पर आप बॉर्डर ऐड सक, कर सकते हैं और यहाँ पर आप अपने हिसाब से जो आपको मतलब ये जो ब्लाउज दिख रहा है उसके हिसाब से आप उसको डिज़ाइन बना के दे दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सिंपल साड़ी का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि साड़ी कैसे बनती है, वो क्या होती है और कौन सा पार्ट कहाँ पर आता है, ठीक है। तो आई होप कि यहाँ तक आपको बेसिक फंडामेंटल साड़ी का समझ में आ गया। ये वीडियो बनाया हुआ मेरे पास ऑलरेडी है साड़ी का, वो मैं कल अपलोड कर दूंगा। आ, तब तक के लिए आप अलग-अलग डिज़ाइनें देखिए साड़ी की, उसको समझिए और उसकी कॉपी लगाने की ट्राई कीजिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कुछ नया नया सीखते रहिए, क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद। और हमारे सारे वीडियो ठीक से देखिए। बेसिक कोर्स फिनिश होने के बाद हम आगे एडवांस में, बहुत एडवांस में जाने वाले हैं। और ये एक कोर्स ही नहीं, digital print के अलावा जैकार्ड डिज़ाइन, Embroidery design और Video editing, Photo editing वगैरह सारे फील्ड हम यहाँ पर अपलोड करेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। बेसिक सारे कोर्स फिनिश हो जाए, बाद में हम एडवांस तक भी जाएंगे, हर एक चीज़ को डिटेल में देखेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कुछ नया नया सीखते रहिए और खुद का करियर आगे बढ़ाते रहिए। Thank you so much.